हेलो फ्रेंग्स, तो आज की अमारी स्टोरी एक ऐसे रैबिट के बारे में है, जो अपनी मॉम को आफ्टर लाइफ से वापस लाना चाहता है, लेकिन क्या वो नेचर के खिलाफ जा पाएगा, तो चलिए देखते हैं उसके अद्बुत से सफर को, तो मूवी की शुरू में हम जोन और उसकी फैमिली को देखते हैं, जो अपने नए घर में शिफ्ट कर रहे हैं, उनकी छोटी सी फैमिली बहुत ही हसी खुशी से रहती है, लेकिन फिर एक दिन उसकी मॉम के तब्यात अचानक से खराब हो गई, उस रात एक पोड़र से निकल कर फैदर किंग बाहर आत हैं, आगे का सीन कुछ टाइम बात का है, जहां जोन अपने डैट के साथ एक बोट में रहने लगा है, और एक बोटल में अपनी मॉम के लिए मैसिच छोड़ रहा है, वो अपनी मॉम को आफ्टर लाइफ से वापस लाना चाहता है, लेकिन उसके डैट उसे समझाते हैं कि ऐसा करना impossible है, और तुम्हारे लैटर से लिखने का भी कोई फाइदा नहीं है, जोन को ये सुनकर बहुत दुख होता है, लेकिन वो अपने डैट की बात मानने को बिलकुल तयार नहीं था, और अपनी मॉम के लिए एक नया लैटर लिखने लगता है, वो उन्हें बताता है कि डैट को मुझे बिलकुल विश्वास नहीं है, और उन्हें तो बस ये डर लगा रहता है कि कहीं फैदर किंग मुझे भी न उठा कर ले जाए, फिर वो छुपते हुए उस बोटल को बाहर फैकने जाता है, लेकिन देखता है कि उसके डैट रेडियो पर अपने दोस बिल से बात कर रहे हैं, बिल उसके डैट को बताता है कि फैदर किंग पानी से बहुत डरता है और चुपने के लिए समुदर से बढ़िया जगा कोई नहीं है, लेकिन जोन उन्हें इग्नौर करके बोटल को पानी में फैंक देता है, और हम देखते हैं कि वो अचानक से समुदर की गहराईयों में चली गई है, अगली सुबा वो अपनी बोट की मरम्मत करने लगते हैं, और पता चलता है कि उनके नट बोल्ट्स खतम होने वाले हैं, उसके डैट पास ही की एक सीटी में जाने लगते हैं, और जोन को वोन करते हैं कि तुमें अंजान लोगों से दूर र मेसेज मिलता है, जो बताता है कि फैदर किंग उस तक पहुँच चुका है, और उसे इस वक्त मदद की जरूरत है, जोन ये सुनकर एकसाइटीड हो जाता है, क्योंकि वो खुद भी फैदर किंग से मिलना चाहता था, और अपने डैट के लिए मेसेज छोड़कर वो अकेले ही बिल की मदद करने निकल पड़ता है, जल्दी ही वो उसके आइलेंड तक पहुच जाता है, और देखता है कि कुछ ग्रीन क्रीचर्स उसे पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, बिल कूत कर उसकी बोर्ड तक आ जाता है, और वो उन क्रीचर से बचकर भागने लगते हैं, त लेकिन जोन उसकी एक नहीं सुनता, और बाहर जाकर एक फ्लेयर गन छोड़ देता है, तब ही हम वहाँ फैदर किंग को आते वे देखते हैं, और जोन इंजन रूम में जाकर बोर्ड को रोग देता है, यहां उसे फैदर किंग की आवाज सुनाई देती है, जो बिल को अप अपनी टिकेट दिखाता है, और कहता है कि मैं वहाँ जाने के लिए बिलकुल तयार नहीं हूँ, लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता, तब ही कुछ सोचकर वो अपनी टिकेट जोन को दे देता है, और कहता है कि इससे तुम फैदर किंग की दुनिया में जा सकते हो, और वहाँ हम देखते हैं कि बोट अचानक से डूबना शुरू हो गई है, बोटल की तरह वो बोट भी पानी की गहराईयों में जाने लगती है, और जोन के कैबिन में पानी भर जाता है, वो तैर कर वहाँ से निकलने की कोशिश करता है, लेकिन देखता है कि उसकी फैमली फोटो वही बोट में रह गई है, फिर जैसे ही वो उसे वापस लेने जाता है, एक मैजिकल फोर्स उसे और उसकी बोट को गायब कर देती है, आगे हम उसे बोट के साथ आसमान से गिरते हुए देखते हैं, और वो फोक बैक नाम की एक मिस्टिक जगा पहुचता है, तब ही दूरू से एक शिप नजर आती है, और वो देखता है कि काफी सारे रैबिट्स वहाँ लाइन लगाए खड़े हैं, और एक फ्रोग कैप्टन उनकी टिकेट्स चेक कर रहा है, जोन भी उसे अपनी टिकेट दिखाता है, लेकिन कैप्टन कहता है कि तुम किसी और की टिकेट पर वहाँ नहीं जा सकते, और ये हमारी बोस मोरा का ओडर है, वो उसे वहाँ से दूर जाने को बोलता है, लेकिन जोन उसकी नजर बचा कर शिप के अंदर चला जाता है, तभी कैप्टन को आते देखकर वो छुप जाता है, और देखता है कि वो सारी टिकेट्स को एक बर्नर में डाल रहा है, और उसे निकले अनर्जी शिप को पावर देने लगती है, फिर वो लोग अपनी जर्नी पर आगे निकल जाते हैं, और थोड़ी ही देर में जोन को वो किंग्डम नजर आने लगता है, जहाँ एक जैसे हजारों घर बने हुए है, वो समझ जाता है कि मेरे मों भी इ चैक करने लगता है, और जोन उसे पूछता है कि तुमने मेरी मों को कहा चुपा कर रखा है, और मैं यहाँ उसे वापस ले जाने आया हूँ, लेकिन फैदर केंग उसे बिल के बारे में पूछता है, और कहता है कि तुमें इस दुनिया में नहीं होना चाहिए, वो कैप्ट लेकिन फैदर किंग बताता है कि हम मोरा के रूल्स के खिलाफ नहीं जा सकते, और अगर उसे पता चल गया, तो वो इस जगा को परबात कर देगी, तब जोन उनकी बोस मोरा से मिलने को कहता है, वरना वो यहाँ से कभी वापस नहीं जाएगा, और फैदर किंग भी कुछ सो लेकिन अब वो इनका ध्यान रखने से मना कर रहा है, और इसलिए मैं उसे यहाँ लाना चाहता हूँ, फिर जदी ही वो उस टैंपल तक पहुँच जाते हैं, जहाँ बीच ओ बीच एक टरनल बनी हुई है, और उससे होते वे वो एक पूल के पास जाते हैं, पता चलता है कि मोरा इसी के अंदर रहती है, और फैदर किंग को वो टिकर्स भी यही से मिलती है, जिस पर यहाँ आने वाले का नाम लिखा होता है, फिर जोन के कहने पर वो मोरा से कॉंटेक करने लगता है, और यहाँ पूल में जापने के चकर में, जोन उसके अंदर गिर जाता है, बहुत नाराज होता है, क्योंकि उसकी गलती से यह जगा बरबाद हो सकती थी, और कहता है कि मोरा ने तुम्हें वापस बेजने को बोला है, फिर वो अपने मीनियन से उसे वापस शिप पर ले जाने को बोलता है, और खुद वहाँ से बिल को पकड़ने निकल जाता है, उसके सुनकर बहुत बुसा आता है, और वो कहता है कि मैं तुम्हारी मोरा में बिल्कुल बिलीव नहीं करता, और वो मुझे मेरी माँ से मिलने से नहीं रोक सकती, फैदर किंग भी समझ जाता है कि इस से बात करना एक तम बेकार है, और वो लोग उसे वही छोड़कर वाप प्रेंट तक ले आई है, तब ही किसी के आने के आवाज सुनकर वो छूप जाता है, लेकिन पता चलता है कि ये तो उसकी मॉम ही है, जो यहाँ उसका मैसिज रिसीब करने आई है, वो भी जोन को यहाँ देख कर हैरान रह जाती है, और उससे लगता है कि कहीं उसे कुछ हो अगया हो, लेकिन जोन उसे बताता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, और वो तो यहाँ किसी और की टिकट पर आया है, वो उन्हें अपनी पूरी स्टोरी सुनाता है, और कहता है कि मैं यहाँ आपको वापस लेने आया हूँ, फिर वो उसके घर की और जाने लगते हैं, और उसक उसने एक आर्ट पीस बनाया है, और जोन भी यह देखकर खुश हो जाता है, आगे वो अपनी मॉम को बताता है कि डैट फैदर किंग से बहुत डरते हैं, कि कहीं वो मुझे भी अपने साथ ना ले जाए, और इसी वज़ा से हमें समूंदर में रहना पड़ता है, तब उसक ही जोन सोने चला जाता है, सुबह वो घर के बाहर कुछ मीनियन्स को देखते हैं, और उसकी मॉम डर के मारे उसे छुपा लेती है, तब ही वो देखते हैं कि बिल वहां उनकी मदद करने आया है, और उने बताता है कि अब डरने के कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने उ सब कुछ ठीक नहीं लगता, लेकिन बिल उसे पताता है कि चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जल्दी ही ये दुनिया बदलने वाली है, फिर वो मोरा के टेंपल में आते हैं, जहां बिल ने फैदर किंग को कैद किया हुआ है, और वो गुसे में उसे बहुत करता है, वो जोन को बताता है कि जल्दी ही मैं एक पार्टी देने वाला हूँ, ताकि यहां की बोरिंग लाइफ को इंटरस्टिंग बना सकूँ, और जोन भी ये सुनकर बहुत एकसाइटीड होता है, उसकी मोम को लगता है कि इस से किंग्डम का बैलेंस बिगर जाएगा, लेकिन बिल उसकी एक नहीं सुनता और पूल में से धेर सारी टिकट्स निकाल कर लाता है, फिर वोन टिकट्स को बाहर की दुनिया में कुछ रैबिट्स को देता है, ताकि उन्हें किंग्डम में पार्टी करने के लिए बुला सके, और जल्दी ही वो सब वहाना शुरू हो कहता है, और पता चलता है कि वो उसके डैट को भी यहीं ले आया है, उसके डैट को भी कुछ समझ नहीं आता, लेकिन वो एक बार फिर अपनी फैमली से मिलकर बहुत खुश होते हैं, जोन उन्हें भी अपने साथ घर ले आता है, और दिखाता है कि उसके सारे लैटर्स मॉ कुछ गए थे, और अब उनकी फैमली फिर से कंपलीट हो गई है, अगली सुबा वो घर में पानी भरावा देखते हैं, और मॉम समझ जाती है कि ज़रूर यहां कुछ गरबर होने वाली है, भागते वे वो तिनों बिल के पास आते हैं, जिसके यहां रैबिट्स की लाइन लगी हुई है, और पता चलता है कि वो सब अपने फैमली मेंबर्स को भी बुलाना चाते हैं, जोन उसे बाहर चल रही प्रॉब्लम्स के बारे में बताता है, लेकिन बिल कहता है कि यहां ऐसा कुछ नहीं है, और देखो यह रैबिट्स कितने खुश हैं, तब मॉम उसे चात कर देते हैं, और वो उन्हें बताता है कि बिल ने नेचर के बैलेंस को बिगार दिया है, और अब मॉरा किसी को नहीं छोड़ेगी, वो उन्हें तुरन बिल के पास जाने को बोलता है, क्योंकि वह ही है जो उन्हें उनकी दुनिया में वापस ले जा सकता है, फिर वो उन्हें सब कुछ बरबाद कर दिया है, और इससे मॉरा बहुत नाराज है, बिल को लगता है कि ये सब जोन के बिना टिकट आने के कारण हुआ है, और इसे ठीक करने के लिए वो मॉरा से एक ओर टिकट निकाल लेता है, ताकि उसे जोन को देकर सब कुछ शान्त कर सके, फै पल से बाहा निकल जाता है, पता चलता है कि मॉरा किंग्डम को नश्ट करने लगी है, और जोन और उसकी फैमिली बचते हुए कैप्टन के पास आ जाते हैं, ताकि जल्दी से किंग्डम से बाहा निकल सके, मॉरा उन्हें रोकने की कोशिश करती है, लेकिन कैप्टन किसी तरह शिप को उसे दूर ले जाता है तभी वो देखते हैं कि बिल बोट लेकर भाग रहा है और जोन कैप्टन से उसका पीछा करने को कहता है आगे उन्हें बिल का वो सीक्रेट रास्ता नजर आता है लेकिन तभी मोरा उन तक पहुंच जाती है और शिप के सासाथ बिल को भी पकड़ लेती है बिल किसी तरह बच कर उस टावर पर चड़ने लगता है लेकिन मोरा उसे ऐसा नहीं करने देती और इधर जोन और उसकी फैवली भी बचतेवे टावर तक पहुंच जाती है जोन अपनी मौम से उपर आने को कहता है लेकिन वो देखती है कि टावर को छूत तो ही उसका हट जलने लगा है, वो समझ जाती है कि मैं इस दुनिया से नहीं निकल सकती, और इससे पहले की देर हो जाए, वो जोन और उसके डैट को उपर जाने को बोलती है, उसके डैट भी ये बास समझ जाते हैं, लेकिन तभी वो देखते हैं कि मोरा ने उस टावर को तोड़ दिया है, और बिल भी नीचे पानी में गिर गया है, फिर मोरा एक टिकट को उठा कर अपने टैंटेकल पर लगाती है, और जोन समझ जाता है कि वो यहां अपनी टिकेट सी लेने आई है, वो टैंटेकल से होता हुआ किसी तरह उस शिप में जाता है, जहां बर्नन में धेर सारी टिकेट्स रखी हुई हैं, और उन्हें निकाल कर वापस मोरा को दे देता है, इससे मोरा शांत होने लगती है, लेकिन बिल का पीछा अभी भी नहीं छोड़ती, जोन उसकी मदद करने जाता है, और उससे वो आगरी टिकट लेकर टैंटेकल्स के होल को बंद कर देता है, मोरा बिल को छोड़कर वापस अंडरक्राउंड चली जाती है, और जोन उसे बचाकर उपर ले आता है, वो सब सोचते हैं कि अब भला हम उपर कैसे जाएंगे, और तब ही वो मीनियन उन्हें कुछ इशारा करता है, जोन उसकी बास समझ जाता है, और वो देखते हैं कि हवा भरते ही वो फैदर किंग में बदल गया है, वो बताता है कि मोरा से मेरी बात हो गई है, और हमें उन सबी रैबिट्स को वापस बेजना होगा, जिने यहां नहीं होना चाहिए, वो उन्हें लकडी के टुकड़े कठा करने को कहता है, और हम देखते हैं कि कैप्टन भी उन पार्टी रैबिट्स को वापस ले आया है, फिर फैदर किंग अपने कुछ मीनियन्स को बुलाता है, और वो उन टुकड़ो से वाँ स्टेर्स बना देते हैं, जो सीधा उपर पोर्टल तर जा रही हैं, सबी रैबिट्स वापस अपनी दुनिया में जाने लगते हैं, और जोन भी अपनी मॉम से अलविदा लेकर निकल जाता है, और कहता है कि वापस जाकर वो उने और लैटर्स बेजेगा, इतने दिन समुन्द में रहने के बाद, फाइनली वो दोनों वापस जमीन की और चले जाते हैं, जहाँ जोन अपनी मॉम को एक निया लेटर लिखता है, और इस बार उसके टैट भी उसका पूरा साथ देते हैं, एंड सीन में हम देखते हैं, कि वो अपने पुराने घर में वापस जा रहे हैं, और इसी के साथ हमारी ये मूवी खत्म हो जाती है, तो दोस्तों, अगर आपको इंग मूवी पसंद आई हो, तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, थैंक यू,